आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी मैं हूँ मनीश बहदोरिया शुरुआत करते हैं उतर प्रदेश की खबरों से राम मंदिर के लिए आमरन अंशन पर चर्चा में आयत तपस्त्वी छावनी के पीटा दिशुवर जगत गुरू परमहंस दास समय सवय पर अपने बयानों को लेकर चर्चा में रहते हैं वही एक बार और चोका देने वाला बयान दिया है उनका इसका दावा है कि जोतिश शास्त्र के अनुसार शास्त्री किताबों के अनुरूब दोजार पच्चिस में भारत का राश्टी द्वज भगवा होगा प्यारे देश वासियों आयोध्या से मैं तपस्वी छावनी पिठादिश्वर जगत गुरूप परमहंस आचारी जोतिश के अधार पर आज मैंने देखा कि दोजार पचीस तक भारत का राश्टी द्वज भगवा हो जाएगा बंदे मातरम भारत माता की जै हरहर महादेव जै हिंदू राश्ट्र 16 जुलाई को बंदेल खर्ण वासियों को देश के प्रदान मंतरी नरेद मोदी ने इस दौरासियम योगी भी मौजूद रहे जिसे लोगों को यात्रा करने में चित्कूट से डिली से रात लग जाता था वहीं अब महें च्छे गंटों में अपनी यात्रा को पूरी कर सकेंगे यह उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा दूसरा एक्स्परस्वे होगा जनता से बात करने जाना है बुंदेलखंड इस प्रेस्वे जो भारत सरकार और योगी सरकार की देश बुंदेलखंड वासियों को आज उसकी राज पूछेंगे हम जनता से इसमें करीबन नहीं तो चैटोल प्लाजा के आसपास है चार जिले इसमें कनेक्टेड है रोजगार का अच्छा सनी करल बनाया है इसमें लोगों को रोजगार मिलेगा कई जिले ऐसे हैं कि जो बहुत ज्यादा नजदीग हो जाएंगे बांदा से कर्भी से औरही से चित्र कि जाता साथ हो जाएंगे इसमें समय की बचत होती है जैसी कि जो यात्रा जो पर्लिप करेंगी लोग करेंगे उनमें इसके फाइदा मेलेगा है इसके बैनिफीशियल देखिए एजर टाइमिंग के हिसाब से बहुत ठीक है हमारी काडियों की रिक्यूपेंट के हिसाब से कि बहुत जाता ठीक है इसमें रोजगार आधमियों को मिल लाए और समय की सबसे बड़ी पचत है इसमें साथ जीलों का जो फाइदा हो और भी इससे जोबर चलना आहिंसे जुड़ी हुए गाउं को भी लाब है जैसे माली कहीं उतार है तो समय की गति जो है कम हो पर जैसे लोगों को सबी लोगों को लाओं यह थी जो हमारे जनता की रहा है कि मुझने गन इस प्रेसमेश के इनका जो च्याप राफिट मिलने वाला च्याप देने वाला है वाना से जुवान कांट प्राइम लीडियो तो लखनों में तमाम हिंदू संग्टों ने इसका पुर्जोर तो वहीं दूसरी और इस प्रकरणों में कुछ प्रशनकारियों को नई ख़जासत में भी जेल भेज़ दिया गया आईए सुनते हैं इस पूरे मामले में क्या हुआ लखनों की जनता की क्या रहा है देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट साफ साफ ये विरोध किया था कि वो सुन्दर कांड का पाट पड़े गए लेकिन इस विरोध को किसी न किसी तरह स्थगित किया गया तो उसके बाद आज की बात है तो कुछ हिंदू संगटन के लोग बहाँ पर विरोध करने पहुँचे और पुलिस ने उन्हें दलबल के के अजनता इस पूरे नमाज के विवाद या नमाज के मामले को लेकर अपना रिवीउर रखती है क्या बयान रखती है आज हम आपको सुनाएंगे और जानेंगे लखनों की मन की बार अजा एक मार्ण बेलकुल कभी नहीं और कहीं नहीं होना चाहिए देखिए धर्म अलग सब्सक्राइब करना चाहिए तो पहले जो हुआ उसको भी सोचना चाहिए था यह फिर पहले उनको जो है उनके खिलाब कारवाई किया जा इसके बाद अगर उनका कारवाई हो जाता है फिर अगर हमान चाली सा पढ़ी जाए तो इनके खिलाब की जाए बिलकुल अगर बाई अगर आधा से जादा जंसंख्या अगर इसके विरोध में है तो जो वो चाहती है वही होना चाहिए हम यह नहीं बोलते ह ऐक्पढ़ी जाना चाहिए यह नहीं पढ़ी जाना चाहिए तर देखिए अगर वहां पर जो भीबाद लेके चल रहा है जैसे की आप रस पढ़ागा यया फिर उसके बाद यह हुआ कि अगर नवाज पढ़ी जाएगी तो वहाँ पे हनमान चालसा भी पढ़ा जाएगा एक हिसाब से देखा जाए तो ये भी सही है लेकिन अगर हमारे हिसाब से माना जाए तो वो पब्लिक प्लेस है वहाँ पे ऐसा दुनों चीज़ करना जायज नहीं रहेगा सायद वहाँ पे हम लोग वो खुला है इंजॉय करने के लिए सौपिंग करने के लिए ना कि ऐसी कुछ चीज़ें फैलाने के लिए या जो भी उस मानसिक्ता से रखते हैं बिलौन करते हैं वो वो लोग समझ सकते हैं पर मेरा बस इतना ही कहना है कि वहाँ पे सौपिंग करने आए हैं इंजॉय करने आए हैं तो वही करिये कुछ लोगों ने कहा कि सीम योगी के नर्देश हैं तो कुछ लोगों ने कहा कि मॉल को मॉल की तरह ही देखा जाए कैमरा में सुभम के साथ सागर थापा प्राइम टीव लखनो खबर गुंड़ा से जहां परिवार नियोजन के लिए नाव विवाहितों को मिलने वाली नई पहल किट शगुन किट की खरीद और वितरन में लाखों के खेल का मामला सामने आय सगुन किट वितरन के लिए ना देकर 21.2 लाक रुपयों के बंदर बाट आपस में कर ली गई है इंचार्ज से डारेक्ट फोन करती कि एक्जेक्टली दीजिये हमें कि कितना गैप है कितनी शौर्टेज है वो शौर्टेज सप्लाई करने का इमिजेटली और रस दे दिया गया कि वो सप्लाई इमिजेटली कर दीजाए कहीं भी गैप ना है खबर बंदायू से हैं जहां के विकास खंट जगर छेत के ग्राम पचायत के बर साल में जूनियर हाई स्कूल बना हुआ है जिसमें सिर्फ दो ही सिक्षा मौजूद है और यहां के अध्यापक बच्चों को पढ़ाने के लिए समय पर स्कूल नहीं आते हैं जिला बेसिक सिक्षा अध्यापकारी इन अध्यापकों के ओपर क्या कानूनी करवाई करते हैं या फिर इसकी फाइल को बनाकर कागजों में दबा दिया जाता है अध्यापक पैसे करेंगे नहीं इतनी हम इतनी आप बता रहे हो जी हम आप पे जूट थो जोड़ी हो लाहा हम इसकूल में इस्टमत महजूद है बच्चे भी खड़े हैं सब कमड़ों में ताले लगए हैं बच्चों से बात कर लेएं बच्चों सबाज करांब सब्सक्राइब नमस्ते क्या नाव है बेटा? मुहमद अता है अबे कौन से किलास में पढ़ते हो कौन सी कच्छा में? आठ में किलास में आठ में जोल नम्बर किकना है? जोल नम्मर उननेश अभी तुम्हारे दुनी लोग आए नहीं अभी नाँ अच्छा इतने देर आओ गेट से आते हैं अहां कभी आठ वजे को सारे आठ वजे कभी नौ बजे नाम क्या है गुरू जी के नाम आप दोग मिस्टा दूसरा नाम नूर अर्थ नूर अर्थ नूर अर्थ नूर अर्थ तो सारे आठ वजे अभी तक तो कोई है नहीं यहां पर बच्चे रहे हैं आप देर भी जेगा उन पर कारवाही करेंगे दूसरे कारकाल में मशूर बाबा का बुलडोजर का असर अमेठी में भी पूरी तरह से दिखाई दे रहा है ज अक्की दिवार बनाकर अवैद रूप से कबजा किये थे जिसकी शिकायद मिलने पर नाव तैसीलदार के नितरत में राजस कर्मियों की अगवाई में जमीन की पहमाईश की गई चिन्द जमीन पर अवैद रूप से खड़ी दिवार को जैसी भी की मदद से गिराकर मुक्त कराए गया किया चातों ने अगनी को साक्सी मानते हो सपद लिया कि अगर मांगे पूरी नहीं होती हैं तो आने वाले दो तारीकों भव प्रदशन किया जाएगा घो कि देखिए इस ब्रस जल्ट में तुगलगी फर्मांट जारी करते हैं पिछले दिनों चार्सो परदर्शन को सथबुद्धी कर दी हैं हमारी मांग आध मीद कि वहापी सोविद्धी को लेकि आज हम लोगों अलहाध में बुद्ध सुद्ध्य की बच्चार से बढ़ जाएग तो यहां पढ़ ले रहा है उसके लिए आने वाले समय में पर आसे बंदो जाएग के लिए हमने आजे सद्वुधियक किया खबर अलीगर से जहां के थाना सेविज लाइन इलाके की जिला कचैरी में आपसी कहा सुनी को लेकर वकीलों के बीज मार्पीट हुई जिसका वीडियो सामने आया है वीडियो में एक अधिवक्ता दूसरे अधिवक्ता के चेंबर में घसीटे हुए बहा सड़क पर ले आया और फिर उसके साथ जमीन पर गिरा कर भी मार्पीट की गई दिल्ली एंसियार में हुई बरसाथ के चलते जहां दिल्ली पूरी तरह से लबालब नज़र आ रही है तो वहीं फैदाबार ने भी कुछ ऐसा ही नज़रा आप देखने को मिलना है जहां गोल्ड फैर फैदाबार रेलवे अंडर विश के नीचे बरसाती पानी जबा होने के चलते वहान के साथ वहान चालग भी फर्स गैस सिविल डिफेंस की टीम रिश्कु किया और लोगों को सुरक्षित निकाला रामनगरी अज़्दा में प्रभू शेराम लला का मंदे निर्मार का तेजी से चल आ है मंदिर इनमार में बसी पहारपूर के पिंग स्टोन में से रामलला का भवे मंदिर बनाय जा रहा है तो वहीं रामलला के मंदिर में करब्रे को लेकर 14 दरवाजे होंगे अब इन दरवाजों को लगाए जाने के लिए मकराना मारवल चौकट और बाजू बनाय जा रहेंगे जिसकी नकाशी मुस्लिम समाज के लोगों ने की जो है संगमामर जो है दो हजार वर्स की बताई जा रही है तो इस दिश्टी से अगर देखा जाए तो यह संगमामर का पत्थर जो है वहाँ से लाया गया है और इसे जो है यहां पर रख दिया गया है यह विसेस कर ये भी हम सब को जो जानकारी मिली उस समय जब नियास ने इसके तरासी कर आई तो वहां की जो मकराना की फर्म थी वो मुस्लिम बंधों की थी उन्होंने अपना सोभागे समझा कि राम जनम भूम पर हमारे हाथों की कलाकृती से नकासी की गई ये पत्थर जो है वहां पर लगेंगे ये हमारा सोभाग गय है उन्होंने अपने आपको भगवान राम कहा कि वो हमारे पूरवज हैं तो इस परकार से इन पत्थरों को उन्होंने बड़े ही प्रसन्नता पूरवग नकासी की अपरादवा अपरादियों पर अंकुश लगाने के लिए चलाय जा रहे अब्यान के तहद बिजन और थाना कौतवाली और शार पुलिस दोरा पुलिस मिड़ बेड में वांचिद शातिल लुटेरे को अवैद हत्यार साइद गरफतार कर लिया गया और अस्थान में रहने व चेकिंग पर थे हैं कि सेंट मेरी चौराय के पास वहां पर एक अभीव्त को चेकिंग के लिए रोका गया उसके पास एक तमंचा मिला और पूस्ताच करने पर पता चला कि विज़त दो जून को हुई एक चैनिस सेंचिंग की घट्टा में इसम्लिक थाओ उसके पास से वा अपरण हत्या कान मामले में संसिनी खेश खुलासा हुआ है जहां स्कूल के ही कक्षा 10 के नबालिक ने अपने अन नबालिक सातियों के साथ अपरण और हत्या की वरदात को अंजाम दिया बता दे कि हर्श का अपरण कर पैसे वसूलना चाहते थे पांच नबालिक चातर अपरण के अपरण के बाद प्रकाश में आई जिस स्कूल में बच्चा पढ़ता था उसी स्कूल का एक दस्वी पक्षा का शात्र था और उसके साथ उसके चार अन ये साथी जो सभी के सभी नबालिक हैं इनमें से एक शात्र का कुछ आर्थिक नुपसान गुआ था वो पेटीम करते समय किसी गलत अकाउंट में से पैस इन्हों ने ये घटना गादित करी जिका लगी वैन में प्रेस आईडी कार्ड मीडिया माइक भी मिला जबकी पकड़े गए बदमाशों के पास से एक तमांचा दो कार्थूश पाये गया खबर राए बरेली से जहां लाल गंज के गायत्री देवी महिला विश्व महाविद्याले की चात्राओं ने सरकार से नराज़गी वेक्ट करते हुए बताये कि आसपास की महाविद्यालों में पढ़ने वाले सबी चात्राओं को स्मार्टफोन मिल गया है जबकि स्मार्टफोन वित्रण हुए लगबग दो माविच चुके हैं लेकिन गायत्री देवी महिला विश्व महाविद्याले की चात्राओं को अब तक स्मार्टफोन नहीं मिला जैसे चात्र मायूस है अच्छा अच्छा बात चित हुई है और बिद्याले की चात्राओं का कहना भी जैज है जिसके प्रकास सरकार ने मुसे वादा किया है तो कहिंदी राइबली के जिले में कुछ बिद्याले में डिगरी का लग़िव में लैपटाप और स्मार्टफोन वगरा आये भी है और मिले भी है लेकिन अभी हमारे यहां की सूची जो है घेजी गई है लेकिन अभी यहां पर कोई वैसी सुधा मिली नहीं है जिससे बच्छों को हम प्रवाइड नहीं कर पा रहे हैं ख़वर फरीदाबा से जहां सूरजकुन में आजुद किये जा रहे तीन दवसी प्रशीशन सिवर के दूसरे सासत आजुद किये जा रहे हैं और यहां बात भी रखी जाती है और उसके बाद फिर प्रशन पूछने के लिए भी समय दिया जाता है जो कार्यकरतों की शंकाइन होती हैं उनका उसमें उत्तर दिया जाता है उनको क्लीर किया जाता है जो घृक्रव्वाश पुर पर जो पल्टिकी की रिती नीती उसके बारे में बदाये जांट、 भारत यहां की कल्चर के कारण एक फेस बरना है! यहां राज्य तो छोड़े छोड़े बहुत सारे थे दुनिया के बहुत सारे देश इसलिए बने कि उनका राज्य एक था हमारा देश इसलिए एक है और इसी कान से एक बना कि उसकी कल्चर एक थी आशेकु हिमाले आप देखते हों में बहासा अलग-अलग है लेकिन साहिते एक ही है यह मोदी सरकार की जो संकल्प से सिद्धी है सौ परसेंट लाब भारती को जो योजना बनी उसका लाब मिले इन आठ सालों में चाहे वो देश का सम्मान हो देश का खजाना हो देश की सीमाएं हो सब सुरक्षित हुई है गुंडा के तरफगरं तसील में डियम के अधिक्षिता में संपूर समधान दीवस का आउजन किया गया इस दोरान डियम ने लोगों की समस्यां सुनी और लंबिद मामलों को देखकर डियम के कई अधिकारियों को जम कर फटकार भी लगाई और कहा कि जल से जल लंबिद मा सामने आए जहां घर में सो रही महिला की धारदार हत्यार से हत्या कर दी गई और वहीं बिजना और पुलिस ने महें 24 घंटे के अंदर ही आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है जनकाली के मुताबिक आरोपी मेर्थ महिला का भतीजा है यह एक शंसमी केज गटना थी इसके पनावराण के लिए तीन टीम में लगाई गए थी चेत्रा दिकारी नगिना के नेतरुक में और टीम ने काफी मेहनत करके प्रयास करके 24 घंटे में इस अग्यात हत्या का कुलासा किया जो है और इसमें जो कुलासे में आया इसी का सगा बतीजा जो बगल के वाजित नाम था जो इसी का सगा बतीजा है और बगल ही घर में छट के उपर सुरा था रात्री में बुरी नियस से इसके पास आया पहचान होने के डर से जब महिला ने पहचान लिया तो इसने जो है और वो दर्वाजा खोलने के लिए भागी तो इसने उसका जो है धारदार जो अत्यार से उसका जो है गला रेज दिया हर्याली तीज शुक्रपस की तितिया तितिय को मनाई जाती है वहीं सुहागिन महिलाओं के लिए हर्याली तीज वरत बहुत खास होता है इतना ही नहीं कुमारी कन्याओं के लिए भी इस वरत का विशेश मेरत होता है ऐसा माना जाता है कि कुवारी कर्ण्याओं को इस रत रखने से अच्छा फ़र मिलता है और प्रवांचल के लोग हर्याली तीज के नाम से बड़े उस्सा और धुंधाम के साथ इसे मनाते हैं तीज पर महंदी लगाने और जूले जूलने का भी विशेश महत तो है पर देखा जाए तो इसमें जो जो सुवागिन मैला है वो सुवागिन मैला है अपना जो सुला सिंगार उसको ले करके और उसके बाद जो लड़कियां होती है वह भी इसको इस तैवार को पुलित की समनाती है और कहीं नहीं देखा जाए आई आप उताज जले इन लोग से जो लोग मेरे सब मेरे मैला है यह आपको बताएंगी कि जो किस तरीके से हरियाली तेवार है इसको बताते हैं कि पुर्वांचल के लोग जो है वो काफी इसको उत्सा पुर्वक्त मनाते हैं यह बास अच्छे कि लोग इसको बहुत उत्सा पुर्वक्त मनाते हैं तो तेवार बहुत सी उससाह परूमनाया जा रहा हों लेकिन धांधिक दिर्य इसका अशर हो Champions अनुट क्या है क्या है बताएंगे वल्यायानी कि तरीके और आपने पती के लिए यहां तक यह कवारी कन्याइं भी मनाती हैं ताकि उनको वर अच्छा मिले इसलिए हर्याली तीज का प्रोग्राम करती है और हर्याली तीज का जो प्रोग्राम है कि पुर्वांचल से आया हुआ है और यह हमारे आपी संस्कृती ऐसी बन गई कि हर औरत आज तीज का व्रत रखती है और इसको सुन्दर धंसे मनाती है जूले का निर्माड करके जूले जूल के हरी चूणिया पहन के मेंदी लगा करके इसके साज सज्जा के साथ इसका बहुती सुन्दर रंगमंच कैयार करती देखा जाया कहीं ने कहीं पूली तरीके से जो है जो हर्याली तीजे अब सावन महेना चालू हो चुका है और मैलाओं का व्रत वो है वो लगातार जा रही है कामर्पासन सागर साथ उपेंद्र रस्थाना कानपूर फिलाल उत्तर प्रदेश की खबरों बस इतना है देश प्रदेश की खबरों को लिए देखते रे प्राम टीवी नमाशकार आप देख रहे हैं प्राम टीवी सच साहस सरोकार